दिल को छू लेने वाली कहानी हर टचिंग स्टोरी उस दिन सवेरे छे बजे मैं अपने शहर से दूसरे शहर जाने के लिए निकला मैं रेलवे स्टेशन पहुँचा पर देरी से पहुँचने के कारण मेरी ट्रेन निकल चुकी थी मेरे पास साड़े नो की ट्रेन के इलावा कोई चारा नहीं था मैंने सोचा कहीं नाश्ता कर लिया जाए बहुत जोर की भूख लगी थी मैं होटल की ओर जा रहा था अचानक रास्ते में मेरी नजर फुटपाथ पर बैठे दो बच्चों पर पड़ी दोनों लगभग दस बारा साल के रहे होंगे बच्चों की हालत बहुत खराब हो चुकी थी कमजोरी के कारण स्थित पिंजर साफ दिखाई दे रहे थे वे भूखे लग रहे थे छोटा बच्चा बड़े को खाने के बारे में कह रहा था बड़ा उसे चुप कराने की कोशिश कर रहा था मैं अचानक रुक गया दोड़ती भागती जिंदगी में यह ठहर से गए जीवन को देख मेरा मन भर आया सोचा इन्हें कुछ पैसे दे दिये जाए मैंने उन्हें दस रुपे देकर आगे बढ़ गया परंतु मेरे मन में एक विचार आया कितना कंजूस हूँ मैं दस रुपे का क्या मिलेगा चाय तक ढंक से ना मिलेगी स्वेंपर शर्म आई फिर वापस लोटा मैंने बच्चों से कहा कुछ खाओगे बच्चे थोड़े असमंजद से मैं पड़े मैंने कहा बेटा मैं नाष्टा करने जा रहा हूँ तुम भी कर लो वे दोनों भूख के कारण तयार हो गए उनके कपड़े गंदे होने से होटल वाले डाट दिया और भगाने लगा मैंने कहा भाई सहब इन्हें जो खाना खाना है वो उन्हें दो पैसे मैं दे दूँगा पोटल वाले ने अश्चर से मेरी और देखा उसकी आँखों में उसके बरताव के लिए शर्म साफ दिखाई दी बच्चों ने नाष्टा मिठाई वे लस्सी मांगी सेल्फ सर्विस के कारण मैंने नाष्टा बच्चों को लेकर दिया बच्चे जब खाने लगे उनके चेहरे की खुशी कुश निराली ही थी मैंने बच्चों को कहा बेटा अब जो मैंने तुम्हें पैसे दिये हैं उससे एक रुपे का शैंपू लेकर हैंड पंप के पास नहा लेना और फिर दुपहर शाम का खाना पास के मंदिर में चलने वाले लंगर में खा लेना और मैं नाष्टे के पैसे देकर फिर अपनी दोड़ती दिन चर्या की और बढ़ निकला वहां आसपास के लोग बड़े सम्मान के साथ देख रहे थे उटल वाले के शब्द आदर में परिवर्तित हो चुके थे में स्टेशन की और निकला थोड़ा मन भारी लग रहा था मन थोड़ा उनके बारे में सोच कर दुखी हो रहा था रास्ते में मंदिर आया मंदिर की और देखा और कहा हे भगवान आप कहा हो इन बच्चों की हालत ये भूख आप कैसे चुप बैठ सकते हो दूसरे शण मेरे मन में विचार आया पुत्र अभी तक जो तुमें नाष्टा दे रहा है वो कौन था क्या तुम्हें लगता है तुमने ये सब अपनी सोच से किया है मैं स्तब्ध हो गया मेरे सारे प्रश्ण समाप्त हो गया ऐसा लगा जैसे मैंने इश्वर से बात की हो मुझे समझ आ चुका था हम निमित मात्र के हैं और कारे कलाप के वो महान है भगवान हमें किसी की मदद करने तब ही भीजता है जब वह हमें उस काम की लायक समझता है किसी मदद को मना करना वैसा हिए जैसे भगवान के काम को मना करना अंत्याथ आपको कोई भूखा या लाचार मिले या आप से कुछ खाने के लिए मांगई तो आप अपनी समर्थ अनसार मदद जरूर करें क्योंकि सुहम भगवान ने आपको इस काम के लिए चुना है चली आज की सुहानिस सुबह कशु बारम करें कुछ ऐसी संकल्प के साथ कि विरिक्षा वृधि को हम बढ़ावा ना दे लेकिन अशक्त लाचार और भूखे की मदद हम जरूर करें इश्वर से प्राथना हमें सद्बुद्धि प्रदान करें और इस लायक बनाए हम बदलेंगे युग बदलेगा हम सुद्रेंगे युग सुद्रेगा पहले अपना आप सुधारे आओ यारो मिल जुल कर हम मानवता का रूप निखा रहे हैं तो यह थी आज की हमारी कहानी कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना न भूलें बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे धेर सारी शिक्षा भरी कहानी हम आप तक लाते रहें मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई कहानी के साथ एक नई जूच के साथ तब तक के लिए धन्यवार